ये न काजल लग गया मेरे नाग पर अब मैं मुझे ये कैमेरे के स्क्रीन पर दीख रहा है लगा थे मुझे लगा था कि लग गया तो गाइस है गाइस गुड मॉर्निंग तो अभी जाएगा कैसे जा नहीं रहा है हाँ गया तो गाइस गुड मॉर्निंग आइम इंडियन उट्वर जोसना जैस्वाल और बस मॉर्निंग हो गई है और मैं पार्लर के लिए निकल रही हूँ आप जानते हो जैसे के मैं ब्यूटीशन हूँ और पार्लर चलाती हूँ फैन बन करना भूल गई हूँ मैं ताकि फैन का आवाज आपको आता होगा थोड़ा बहुत तो गाइस मैं अभी निकल रही हूँ पार्लर पे और मेरा कल का वीडियो था हैर ट्रिमिंग के बारे में तो आप सबने देखा के नहीं अगर ना देखा हो तो आप देख के उसका टाइटल है हाव टू ट्रिम यॉर हैर पता नहीं मैंने क्या टाइटल दिया था पर ट्रिमिंग के बारे में है तो आप जरूर से चेक कर लीजेगा और आज मैं आपको सिखाऊंगी स्प्लीटन्स कैसे निकालते हैं ओके तो अपने आप आप बालों के स्प्लीटन आप जर्श आप घर पर किस तरह से निकाल सकते हो ऽो मैं आपको आज बताऊंगी तो गाइस चलिए ब निकलते हैं पारलों पर और आगे का काम करते हैं तो गाइस मेरे वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं ? अच्छे लग रहे हैं तो आप like, share, comment कीजिए और मुझे comment करके बताईये गाइस कि आपको समझ में आया या नहीं आया या कैसा लग रहा है ? मेरे वीडियो में सब कुछ होता है जैसे कुकिंग भी होता है व्यूटिशन का काम भी होता है व्लॉग भी होते हैं मेरे घुमना फिरना भी होता है तो आपको कैसा लग रहा है और सब भी लोग लगे हैं दिवाली की साफ सफाई में उनको देखके मुझे भी जोश आ रहा है पर मेरे पास बहुत limited time होता है और रोज सोचती हूँ night shift करती हूँ पर मेरी night shift एक भी दिन होने ही पाती है मुझे 12 ऐसे ही बज़ जाते है और guys मैं सोच रहे हूँ एक दिन live भी आऊँ पर कुछ possible नहीं हो पा रहा है तो चलिए friends आज निकलते हैं और आज हम सीखेंगे कैसे हम hair को hair पे splittance आ जाते हैं वो कैसे निकाल सकते हैं और बहुत बड़ी गलत बात है guys जिस तरह से hair पे इस तरह से splittance आ जाते हैं ना नीचे तो हर कोई क्या करता है ट्रेन में बैठा रहे गा ना कोई भी तो एक एक बाल को ना ऐसे करके दो बाल बनाते रहते हैं तो यह एकदम गलत बात है इस तरह से नहीं किया जाना चाहिए बालों को और बालों को अपने बालों को प्यार करो guys जितना आप उनको प्यार करोगे ना उतने वो अच्छे से बढ़ेंगे तो friends चलिए हम सिखेंगे आज दुफेर को पारलर पे पहुँचके बालों के स्प्रीटन्स कैसे निकालने हैं और आपको monthly एक बार बालों के स्प्रीटन्स निकाल देने हैं बिल्कुल इतने इतने ही काटने हैं बालों को एकदम से ध्यान से उसको थोड़ा time लगता है पर आपने हर monthly एक बार आपने ये सब कर लेना है अपने आप खुद घर पे ताकि आपके बाल अच्छे से grow हो सके और आपने हफते में एक बार oil massage भी कर लेना चाहिए पर ज़्यादा जोड़ जोड़ से नहीं एकदम smoothly और प्यार से मैंने बोला ना जितना आप प्यार करोगे अपने बालों को उतने बाल अच्छे होंगे तो चलिए गाईस मेरी बड़बड में बन करती हूँ और चलती हूँ पारलर पे और वहाँ पे आपको जाके सिखाती हूँ कि बालों के splittance कैसे निकाले जाते हैं तो गाईस मैं अभी आ गई हूँ पारलर पे और मैं आपको बता रही हूँ कि splittance बालों के splittance कैसे निकाले जाते हैं ये मेरे बाल है जो देखिए नीचे बहुत सरे splittance हो गए हैं तो मैं आपको दिखाऊंगी कि splittance कैसे निकाले जाते हैं पहले बालों को अच्छे से कोम कर लीजिए आपको splittance निकालने हैं तो बालों को प्रॉपरली कोम कर लेंगे आप तो अच्छे से आपको पार्टिंग करने को अच्छा पड़ेगा मैंने हाप पोर्षन लिया है बालों का और हाप पोर्षन में से भी मैं one strip लोंगी इस तरह से क्योंकि हमारे यहां आगे बालों को बहुत splittance रेते हैं तो हमें पहले बालों को इस तरह से tight ले लेना है और काम के पीछे कर लेंगे हम और हम इसको इस तरह से twist करेंगे तो गाइस हम जितना twist करेंगे इसको ऐसे उपर करेंगे तो जो splittance वाले बाल है वो बहार आ जाएंगे और जो बहार आ रहे हैं हमें उसको इस तरह से कैची से उड़ाने हैं इस तरह से कैची से बाल उड़ाने हैं और हर एक पार्ट हमने लेना है उसको twist करना है आपके पास टाइम में आप छोटे छोटे पतले पतले पार्ट लीजिए ताकि वो splittance अच्छे से निकल जाए इस तरह से ये जो टाइट हो जाते हैं कितना आप क्रिस्ट करेंगे ने गाइस सारे बाल बहार आ जाएंगे ये दो पार्ट हो गए अपने पार्टे से पीछे डालते जाना है और फिर से एक पार्ट लेना है पॉइंट में देख लेंगे हमारे कितने splittance है आपने थोड़ा सा पॉइंट भी उड़ा देना है उसको थोड़ा सा उड़ाईए एकदम मिनिमूम और फिर से इसको twist करेंगे हमारे उपर बाल ज्यादा splittance नहीं रहते लेकिन जो नीचे नीचे गिस्ते हैं हम बैठते हैं और जब भी हम बैठते हैं वगरे तो हमारे बाल गिस्ते जाते हैं तो इस तरह से अब twist कर लिया है मैंने और अब देखिए इसके splittance इस तरह से धीरे से सारे जो जो डबल दो मुहे बाल है रहते हैं वो बाहर निकलाते हैं तो इस तरह से हमने उसको cut करना है इसे एक एक portion लेके आपने पूरा बालो को twist करकर के splittance निकाल देनी है यह procedure अपने मंतली एक बार करना है और उसके बाद आपने आपका एक side का portion हो गया तो आपने क्या करना है बालो को पूरा इस तरह से tightly comb करना है tightly comb करोगे ना फिर आप ऐसे पपड़ोगे ना तो आपको उपर-उपर बाल दिखेंगे double double तो यह सारे बाल आपने इस तरह से cut मार मार के निकाल देने हैं दो मुहे बाल ना गाईस इस तरह से बाहर आई जाते हैं हम उसको tightly मैं आपको दिखा रहे हैं देखिए tightly करते हैं ना तो यह हमारे दो मुहे बाल ना बाहर आई जाते हैं तो इसको हम easily cut मार सकते हैं इस तरह से तो यह हमारे एक साइड के बाल होने के बाद हाफ पोर्शन होने के बाद हमने क्या करना है बालों को कॉम करना है पूरा अच्छे से अच्छे से कॉम करके यह सारा पॉइंट है ना क्योंकि यह पॉइंट में बहुत सारे दो मुहें बाल रहते हमने तो यहां यहां ट्विस्ट करके निकाल ये point को हमने एकदम minimum थोड़ा सा cut मार देना है जो double ball वो इस तरह से cut मार दिया तो ये double ball सारे निकल गए तो guys इसी तरह से ये वाले ball अपने साफ हो गए है अब हम ये side के ball को साफ करेंगे और इसे दो portion करके आप अपने ball को कर सकते हैं वो ही same procedure follow करना है, twist करना है थोड़े थोड़े ball को लेके twist करना है last में ball को, सारे ball को भी लेके आप twist कर लीजिये देखिए इस तरह से सारे ball को लेके twist कर लेना है जितना tight twisting आएगा ना guys उतना ball सब बहार निकलेंगे और फिर ये ball को इस तरह से करना है इस तरह से आप उपर उठाओगे नो तो बाल बाहर आ जाएंगे और फिर सारे साइड के बाल हमने कट मार देने हैं आगे से पीछे से जितना आप नीचे जाओगे स्प्लिटर्स जादा जादा उतने आपको दिखेंगे यह दिखे अच्छे से लाइट के उजाले में आपने इस तरह से पुरे बालों के स्प्लिटर्स निकाल देने हैं और मंध्री एक बार करना है थोड़ा सा टाइम लगेगा गाईस अच्छे से आपने एक एक बालों को चुन चुन के उसको स्प्लिटर्स निकाल देने हैं आप बालो को mix कर लीजिए mix करके आप देखिए आप mirror में देख सकते हैं इसको tightly ऐसा pom कीजिए और tightly acid पकड़िए आप जितना उसको pom में tightly पकड़ोगे आपके splittance बाहर आ जाएगे यह देखिए यह सब splittance जो बाहर आ गए उसको cut मार दीजिए तो कैस इस तरह से आप बालो के splittance घर पे ही निकाल सकते हैं और एक बाद splittance निकालने के बाद आपने इसको serum लगा देना है serum आपने हमेशा यूज़ करना है serum लगाओगे तो आपके बालो में shining रहेगी देखिए अंदर के side थोड़े बहुत रहे गए splittance उसको भी में निकाल देती हूँ बालो को आपने deep conditioning करना है one month तक deep conditioning का मतलब मेरा है कि आप बालो को पहले धूने से पहले एक बार conditioner बाहर ही जब bathroom के बाहर देती हो पूरा conditioner लगा दीजिए बालो को नीचे नीचे scarf में नहीं लगाना है नीचे नीचे बालो को आप conditioner लगा दीजिए फिर आप shampoo wash कीजिए 10 minutes रख दीजिए आप बालो के conditioner को और shampoo wash कीजिए और shampoo wash करने के बाद आपने फिर से conditioner लगाना है और wash out कर देना है तो जैसे वो wash out हो जाएगा आपके बाल बहुत सिल्की और अच्छे हो जाएंगे आप वन टाइम ही कंडिशनर लगाएंगे तो बालो में इतना इफेक्ट नहीं होगा पर आपने इस तरह से टू टाइम कंडिशनर लगा के डीप कंडिशनिंग करना है तो बालो में स्प्लीटर्स आना कम हो जाएंगे औ ज्यादा तर बालों को पूरा ओपन मत रखा करो ज्यादा घिसते हैं न बाल गाईस कहीं भी लगके तो स्प्लीटन्स आते हैं तो इस तरह न बालों को बांद के रखेंगे तो सेफ रहेंगे वीकली एक बार ओईल लगाई है और सीरम और कंडिशनर तो लगाना ज़रूरी है तो गाईस इस तरह से आपने देखा कि मैंने कैसे अपने बालों के खुद के घर पे स्प्लीटन्स निकाल दिये हैं तो आप लोग भी घर पे अपने आप इस तरह से स्प्लीटन्स निकाल सकते हैं तो गाईस अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शे